नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपका दोस्त डॉक्टर संदीप वर्मा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ एक, जो है किस चीज़ को लेकर, ntt के कोर्स को लेकर कि IGNOU में जो है ntt का कोर्स करवाया जाता है, उसके बारे में पूरी विस्तृत से जानकारी आपको दूंगा कि कैसे एडमिशन होता है, क्या इसकी फ़ीस रहती है और क्या क्या इसमें रहता है, सिलेबस क्या होता है, एग्ज़ाम कब होते हैं या प्रोजेक्ट क्या रहता है, क्या चीज़ रहती है और किस किस काम ये डिप्लोमा काम आता है दोस्तों। तो उसके बारे में आपको जो है पूरी जानकारी मैं आज देने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना है, उसके ऊपर लिखना है आपको गूगल पे जाना है और वहाँ पे लिखना है आपको IGNOU Study Point. जब ये लिख कर आप सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन होगी जिसके अंदर जो आपको पहला लिंक दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये जो लिंक दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्या कर लेना है, क्लिक कर लेना है। ये क्लिक करने के बाद में जब आप जाते हैं तो आपको कुछ ऐसी विंडो दिखाई देगी जिसके अंदर आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद में आप देखेंगे, चेक करेंगे कि आपको नीचे जो है IGNOU के बारे में कंप्लीट जो है यहाँ पे बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर आपको पूरी सभी प्रकार के लिंक दिए गए हैं। जिसके अंदर आपको क्या करना है, IGNOU कोर्स लिस्ट, जो आपको ये लिंक दिखाई दे रहा होगा ये वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जब आप ये क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ जो है ऐसी विंडो ओपन हो जाती है जो कि जिसके अंदर आपको सभी प्रोग्राम्स के बारे में बताया गया। तो दोस्तों उसके अंदर आप नीचे जाएंगे, नीचे चलते जाइए, जो है इसके अंदर आपको जो है दिखाई दे रहा होगा ये डिप्लोमा वाला कॉलम जो आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला डिप्लोमा वाला, इस कॉलम पे आप जाइए। इसमें जाने के बाद में आपको जो है एक जो दिखाई देता है, नीचे जाएंगे आप तो आपको डिप्लोमा की लिस्ट दिखाई देती है जिसके अंदर जो फोर्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे दोस्तों, one two three four fifth number पे diploma in early child care and education, इसको क्या बोलते हैं। इसके अंदर जो अलग अलग यूनिवर्सिटियां हैं वो ntt के कोर्स का नाम जो है अलग अलग रखती है। सबसे पहले तो आपको बता दूं ntt की फुल फॉर्म है नर्सरी टीचर ट्रेनिंग जो है ये रहती है। उसके अंदर जो रहता है कि नर्सरी टीचर ट्रेनिंग मतलब है जो छोटे बच्चों को, बिल्कुल छोटे बच्चे कौन से, जो बिल्कुल नर्सरी से भी जो नीचे होते हैं, जिसमें स्टार्टिंग में स्कूल जाना सिखाया जाता है, जिसको आज के टाइम में क्या रहता है प्ले स्कूल के रूप में यूज़ किया जाता है दोस्तों, तो उनके लिए जो है ये कोर्स होता है। तो उसके अंदर आपको दिखाई दे रहा होगा कि जो आपको है ये वाला कॉलम क्लिक करते हैं हम। ये क्लिक करने के बाद में जो है आपको कुछ ऐसी विंडो आपके सामने ओपन हो रही है। तो दोस्तों आपके सामने ये विंडो ओपन हो चुकी है जिसके अंदर आपको सबसे पहले दिखाई दे रहा होगा ये देखिए diploma in early child care and education, ये आपको दिखाई दे रहा है। नीचे दे रखा है मिनिमम ड्यूरेशन। मिनिमम ड्यूरेशन का मतलब दोस्तों एक साल का कोर्सेज है ये। उसके बाद है मैक्सिमम ड्यूरेशन। सबसे पहले कंफ्यूज ये हो जाते हैं सभी जो भी देखता है कि मिनिमम ड्यूरेशन वन ईयर और मैक्सिमम ड्यूरेशन जो है फोर ईयर। इनका कहने का मतलब है कि यह जो मिनिमम ड्यूरेशन होता है कि कम से कम ये डिप्लोमा जो है एक साल का होता है, और चार साल का मतलब है कि, कि आप चार साल के अगर आप एक साल में कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, किसी प्रकार से आपकी कंपार्टमेंट आ जाती है या फिर आप जो है फेल हो जाते हैं या आपके प्रोजेक्ट नंबर नहीं लगते हैं, मतलब यह एक साल का डिप्लोमा पूरा करने के लिए आपको चार साल का वक्त दिया जाता है। आप चार साल तक इसे कोई भी चीज़ पेंडिंग रहती है तो पूरी कर सकते हैं। अगर चार साल के अंदर आपके कोई डिप्लोमा पूरा नहीं होता है, जो आपका क्या कोई एग्ज़ाम रह जाता है या फिर आपका प्रोजेक्ट रह जाता है या कोई भी चीज़ रह जाती है, तो फिर आपका डिप्लोमा कैंसिल हो जाता है, आप कंपार्टमेंट या कोई एग्ज़ाम नहीं दे सकते, आपको दोबारा से नया एडमिशन लेना पड़ेगा। उसके बाद में कोर्स फीस, कोर्स फीस दोस्तों ये इसके अंदर दिखा रखी है, ये पुरानी कोर्स फीस अपडेटेड है, जो लगभग जो फीस लगती है अब जो विदाउट बुक अगर आप एडमिशन लेते हो तो लगभग जो है तीन हज़ार रुपये एडमिशन के रहते हैं दोस्तों। उसके बाद में देखिए मिनिमम एज, कोई मिनिमम एज का कोई वो शेड्यूल नहीं है, मैक्सिमम एज कोई सिस्टम नहीं है, आप कितनी भी एज के अंदर इसके कर सकते हो। एलिजिबिलिटी, ये कौन कर सकता है स्टूडेंट को, जो भी ट्वेल्थ are it's equivalent, जो भी बारहवीं कर रखी है या फिर बारहवीं की इक्विवेलेंट अगर आपके पास कोई भी चीज़ है जो एफिलेटेड यूनिवर्सिटी से, तो आप इसके अंदर एडमिशन ले सकते हो। नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा कि आप रीड भी कर सकते हैं, the diploma in early child care education is a program for continue knowledge and skill upgradation of through the working sector early child care and education. ये डिप्लोमा होता है दोस्तों ये उनके लिए है कि जैसे आपको सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि ये किस काम आता है। ये डिप्लोमा काम आता है कि जैसे अब नर्सरी टीचर ट्रेनिंग जो है, इसको जो ntt के बारे में बोला जाता है वही होता है ये भी। जो अब प्ले स्कूल खोले जाने की जो गवर्नमेंट की पॉलिसी चल रही है कि प्ले स्कूल बनाए जाएंगे जाएंगे आंगनबाड़ी के अंदर उनको भी प्ले स्कूल बनाने की योजना चल रही है। तो प्ले स्कूल के अंदर जो टीचर जो वहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को जो प्ले स्कूल के अंदर जो उनको खिलाएंगे जो है या फिर उनकी जो भी केयर करेगा, तो दोस्तों वहाँ पे जो टीचर की ज़रूरत पड़ेगी उसके अंदर जो है क्वालिफिकेशन है वो दोस्तों वो ntt ही मांगी जाती है, वो ये डिप्लोमा ही मांगा जाता है, जिसके लिए क्या रहेगा दोस्तों, और कोई या जे बी टी वाला या फिर बी एड वाला इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता, यह जो है स्पेशल या डिप्लोमा ही उसके लिए चाहिए होता है दोस्तों। तो ये आपको पता चल गया सबसे ज़्यादा। और इसकी बहुत सारी पोस्टें जो पहले पंजाब के अंदर निकली भी हैं और दोस्तों आने वाले वक्त के अंदर यह जो बहुत सारी पोस्टें निकलने भी वाली हैं, क्योंकि सभी जो गवर्नमेंट है उन्होंने पीछे से जो है ये डाटा शो कर दिया था कि हम जो है जितने भी आंगनबाड़ी के अंदर हैं उनको क्या बनाएंगे, जो है अब प्ले स्कूल बनाएंगे। तो प्ले स्कूल के अंदर जो रिक्वायरमेंट रहेगी दोस्तों वो जो कम से कम ये है तो एजुकेशन पॉलिसी रहेगी रहेगी ntt तो उसके लिए चाहिए चाहिएगा। तो उसके अंदर देखते हैं दोस्तों ये इस काम से इसके अंदर सब चीज़ें बता रखी है कि इसके अंदर क्या चाइल्डहुड के जो है उनके बारे में सब चीज़ क्लिक कर टू ऑन नीचे आपको दिखा रहे हैं। अब आपको थोड़ा सा डिटेल दिखा देते हैं। अगर आपको इसका प्रोजेक्ट डाउनलोड करना है, अगर आपको क्या करना है इसका प्रोजेक्ट, तो इस प्रोग्राम गाइड पे आप क्लिक करके इसके अंदर आपका प्रोजेक्ट जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ प्रोजेक्ट डाउनलोड करके कि इसके अंदर क्या दिया गया है क्या नहीं।
तो दोस्तों आपके सामने जो है ये एक इनका जो है आपके सामने प्रोग्राम गाइड जो है प्रोस्पेक्टस डाउनलोड हो गया, जिसके अंदर ये बताया गया है। सबसे पहले इसके अंदर आप डाउनलोड करोगे तो सबसे पहले इन्होंने सारा डाटा दे रखा है कि क्या क्या रहेगा, कि सबसे पहले जो आप कंटेंट मिलेगा, यूनिवर्सिटी के बारे में, प्रोग्राम के स्ट्रक्चर सब कुछ मिलेगी, उसके बारे में हम आपको बता देते हैं दोस्तों कि क्या क्या चीज़ क्या क्या है। ये तो यूनिवर्सिटी के बारे में इंट्रोडक्शन है जो दे रखा है दोस्तों, introduction of this program, program के बारे में आपको जानकारी दे रखी है। नीचे चलते हैं, एलिजिबिलिटी वगैरह सब चीज़ इसमें बता रखी है, ड्यूरेशन क्या रहेगा दोस्तों। उसके बाद में जो है प्रोग्राम स्ट्रक्चर क्या रहता है, अब आपको बताते हैं इसके अंदर क्या क्या सिलेबस रहता है, क्या क्या सब्जेक्ट रहता है। इसके अंदर सबसे ज़्यादा चीज़ ज़रूरी है कि इसके अंदर दोस्तों चार सब्जेक्ट रहते हैं। कितने सब्जेक्ट रहते हैं? चार सब्जेक्ट रहते हैं, जिसके अंदर क्या रहेगा दोस्तों, इसमें D E C one, D E C two, D E C three, D E C four, ये चार सब्जेक्ट रहते हैं जो कितने कितने क्रेडिट के, आठ आठ क्रेडिट के रहते हैं। जिसके अंदर आपको दोस्तों क्या रहेगा, आपको दिखा रहे हैं कि इन तीनों के अंदर जो है, इनके अंदर जो तीन सब्जेक्ट हैं इनके जो एग्ज़ाम होते हैं और इनके असाइनमेंट बनते हैं, एग्ज़ाम्स और असाइनमेंट बनते हैं। दोस्तों जो आपको चौथा दिखाई दे रहा है ये देखिए, project work working with young children in child care setting. दोस्तों ये डी ई सी फोर ये क्या रहता है, ये रहता है प्रोजेक्ट, इसका कोई एग्ज़ाम नहीं होता, इसका सिर्फ प्रोजेक्ट ही सबमिट होता है। और जो है बाकी तीन सब्जेक्ट इनके एग्ज़ाम्स भी होते हैं और इनके जो है असाइनमेंट भी सबमिट होते हैं। दोस्तों ये सिर्फ प्रैक्टिकल है, ये प्रोजेक्ट रहता है, ये अलग अलग सिस्टम रहता है। ये प्रोजेक्ट को जो आपको इसके लिए क्या रहता है, प्रोजेक्ट के बारे में आपको लिखना होता है, जिसके अंदर क्या होता है कि आपको यह शो करना पड़ेगा कि आपने वन मंथ के अंदर जो कोई स्कूल के अंदर जो है आपने बच्चों को पढ़ाया है, जो भी है आपके अंदर, जो भी आपके नियर अबाउट कोई भी आंगनबाड़ी के अंदर या कहीं पे भी आपने पढ़ाया है, तो उसके बारे में आपको डिटेल लिखनी है। एक महीने का आपको प्रोसेस लिखना है कि फर्स्ट डे आप जब स्कूल में गए तो आपने ये देखा, वहाँ पे ये देखा, बच्चों को ये पढ़ाया, ये करवाया, सेकंड डे आपने ये करवाया, मतलब आपको पूरा शेड्यूल में एक महीने का जो आपको है पूरी क्लासेज लिखनी होगी। दोस्तों अब की बार जो हुआ था वो ऑनलाइन हुआ था दोस्तों, कि कैसे कैसे जो ऑनलाइन उन्होंने क्या किया था, एक वीडियो इशू कर दी थी यूनिवर्सिटी ने, क्योंकि कोरोना के करके आप स्कूल में तो जा नहीं सकते, स्कूल बनते, तो उस वीडियो को देख के जो आपको है उसके बारे में टोटली डिटेल लिखनी थी। तो दोस्तों इसके बारे में आप टेंशन मत लें कि प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हम बैठे, हम आपको आपका प्रोजेक्ट भी तैयार करवाएंगे, आप सब चीज़ आपको रेडी भी करवाएंगे, आपका डिप्लोमा करवाने में पूरी पूरी हेल्प की जाएगी। तो ये आपको दिख गया, ये सब चीज़ें हैं आपके सामने। उसके बाद में चार सब्जेक्ट रहते हैं। मोड ऑफ जो आपको दो एजुकेशन, आपको एडमिशन के लिए जो है दो प्रकार से आपका एडमिशन होता है। दो प्रकार से मतलब क्या है, एक विद बुक और एक विदाउट बुक। जो है विद बुक को एडमिशन लेते हो तो लगभग आपके जो है चौंतीस सौ रुपये फीस लगती है, जिसके अंदर क्या रहता है कि बुक्स जो है यूनिवर्सिटी से आती हैं। सेकंड रहता है तीन हज़ार रुपये फीस जो कि रहती है विदाउट बुक रहती है, जिसके अंदर आपको क्या करना है दोस्तों, विदाउट बुक जो रहेगी उसके अंदर आपको विद बुक नहीं मिलेगी, आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा। दोस्तों जो यूनिवर्सिटी से बुक्स आती है ना वो बहुत ज़्यादा लेंथी होती हैं, बहुत ज़्यादा लेंथी।
तो क्या है कि उसको पढ़ते पढ़ते आपको जो है एक बुक्स पढ़ते पढ़ते काफ़ी वक्त लग जाएगा दोस्तों, तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा लेंथी रहती है। और जो ये है दोस्तों इसके अंदर आपको क्या रहेगा कि आपके जो है तीन सौ चार सौ पाँच सौ रुपये बच जाते हैं और जो आपके इसके बदले में आपको क्या मिल जाती है, गाइड अवेलेबल हो जाती है, जो कि हमारे द्वारा प्रोवाइड करवा जा सकती है या फिर आप कहीं भी बुक शॉप से ले सकते हो अगर आपको नहीं मिलती है तो। तो आप गाइड पढ़ के अच्छे से आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपको चीज़ बता देता हूँ दोस्तों कि आप वैसे अगर ntt करते हो तो आपको क्या रहता है कि आपको रेगुलर जाना पड़ता है और IGNOU द्वारा यही कोर्स जो आपको घर बैठे करवाया जाता है। आप किसी जॉब में हो तो भी कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब में हो तो भी कर सकते हो, या आप किसी प्रकार की जॉब में हो तो आप इसको कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों अगर आप नीचे चलेंगे आपको दिखाई देगा कि कोर्स की कोर्स वाइज डिटेल है। इसके अंदर जो डी एस सी वन के अंदर ये सब्जेक्ट ये टॉपिक रहेंगे दोस्तों। दोस्तों एक दूसरी बात, दोनों मोड है इसके अंदर, इंग्लिश मोड हिंदी मोड, आप जो भी आपके मन करे उसी मोड में आप जो है इसकी स्टडी कर सकते हैं। ये देखिए आपके सामने है डी एस सी वन के सिलेबस बताया गया है, ये टू का सिलेबस बताया गया है जो है, ये थ्री थ्री का सिलेबस बताया गया है, ये आपके सामने फोर का सिलेबस बताया गया है। सब जो आपको डिटेल इसके इसके अंदर दी गई है, प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ बताया गया है। तो दोस्तों आप घर बैठे यह डिप्लोमा कर सकते हैं और आपको जो है बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल थोड़ी सी अमाउंट के अंदर जो आपका ये डिप्लोमा हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों एक साल का डिप्लोमा रहता है। अगर अब आप इसे का एडमिशन लेते हैं, अब आप अगर इसका एडमिशन लेते हैं जिसकी लास्ट डेट कितनी चल रही है दोस्तों, पंद्रह तारीख कितनी चल रही है, पंद्रह सितंबर चल रही है। आगे बढ़ भी सकती है, नहीं भी बढ़ सकती। प्रेजेंट में वीडियो बना रहा हूं तो आज की बता रहा हूं कि अभी लास्ट डेट ये चल रही है पंद्रह सितंबर। तो दोस्तों अगर आप अब एडमिशन लेते हैं तो आपके जो है इसके असाइनमेंट बनेंगे वो बनेंगे मार्च के अंदर, और जो सबमिट होंगे वो लगभग होंगे अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे सबमिट होने, जो है मार्च अप्रैल के अंदर जो असाइनमेंट सबमिट होने स्टार्ट हो जाते हैं। और जो आपकी एग्ज़ाम फीस रहती है वो फोर्थ जो जो है आपको बता देता हूँ, अप्रैल या मई के अंदर जो है फोर्थ या फिफ्थ मंथ तक जो है अप्रैल या मई के अंदर एग्ज़ाम फीस भरी जाएगी। जो एग्ज़ाम फीस क्या रहती है, दो सौ रुपये पर एग्ज़ाम रहती है, मतलब आपके टोटल छः सौ रुपये वो लगते हैं और तीन हज़ार रुपये ये लगते हैं आपके, जो है लगभग आपका कितना हो गया छत्तीस सौ रुपये जो आपका खर्चा आता है। आप चार सौ रुपये और लगा लीजिए दोस्तों, लगभग जो आपको चार हज़ार रुपये में जो आपका ये डिप्लोमा हो जाता है, चार हज़ार रुपये में आपका ये डिप्लोमा हो जाता है दोस्तों। अगर आपको एडमिशन करवाना है या किसी प्रकार की और भी जानकारी चाहिए, अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप मुझे इस नंबर पे triple nine two nine three one one zero nine पर व्हाट्सएप पर मैसेज करें दोस्तों। अगर उसके बाद में कोई नीड रहेगी तो कॉल के लिए मैं डायरेक्ट बोल दूंगा आपको, तो आपको नंबर भी दूंगा, उसी पे आप कॉल करके आप मेरे से जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपको एडमिशन करवाना है तो आज आप हमें जो है व्हाट्सअप कीजिए और डॉक्यूमेंट आपको बता दिए हैं कि डॉक्यूमेंट का ध्यान रखें, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको भेजने होंगे। एक तो टेंथ और ट्वेल्थ का जो है डी एम सी रहेगी, फ़ोटो रहेगी, एक साइन रहेगा। अगर आप एस सी एस टी के स्टूडेंट हैं तो आपको एस सी एस टी का सर्टिफिकेट रहेगा दोस्तों। और क्या रहेगा, फ़ोन नंबर, और ईमेल आईडी। ये डॉक्यूमेंट आपको भेजने होंगे। ये डॉक्यूमेंट आप हमें व्हाट्सएप कीजिए और अपना एडमिशन जहां आपके रहते हैं ऑल इंडिया और कहीं से भी आप हैं तो आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं। दोस्तों कैसी लगी हमारे द्वारा दी गई जानकारी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों इसका जो आपको लिंक है, जो अगर आपका प्रोग्राम गाइड का लिंक है डायरेक्ट आपको जो डाउनलोड करनी है पीडीएफ, तो इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। दोस्तों दूसरी बात, अगर आपको किसी प्रकार का सॉल्वर्ड असाइनमेंट चाहिए या किसी प्रकार के IGNOU से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आपको जो है हमारे द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है और हमारे साइट पर भी आपको सब चीज़ें न्यूज़ मिलते रहेंगी। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा जो है वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। IGNOU Study Point में आपका बहुत बहुत धन्यवाद।